मतदान को शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराने के लिए जहां पुलिस प्रशासन और पैरामिलिट्री फोर्स का पहरा है, तो वहीं तीसरी आंख की नजर भी जिले के 50 फीसदी मतदान बूथों पर रही। जिले के एक मतदान बूथ पर CCTV कैमरे लगाए गए हैं, जिनमें से लाइव फीड ललित कला संस्थान में बने कंट्रोल रूम में सीधे पहुंच रही थी, जहां से किसी भी गड़बड़ी पर निगाह रखी गई। सी न्यूज की टीम ने ललित कला संस्थान पहुंचकर देवकास्ट कंट्रोल रूम का जायजा लिया और यह देखा कि किस तरीके से मतदान पर तीसरी आंख का पहरा रहा।
मतदान शांतिपूर्ण संपन्न हो, उसकी स्वच्छता और संप्रभुता बरकरार रहे, इसके लिए चुनाव आयोग ने इस बार फुल प्रूफ इंतजाम किए। उनमें से एक है वेबकास्टिंग। उन्नीस सौ तिरासी मतदान बूथों की वेबकास्टिंग इस कंट्रोल रूम में हो रही है और यहाँ तमाम ऑपरेटर लगे हैं, वो बूथ की पल पल की जानकारी दे रहे हैं। कहीं ईवीएम खराब तो नहीं है, कोई मतदान प्रभावित करने की कोशिश तो नहीं कर रहा है, तुरंत इस कंट्रोल रूम में आती है। आप लाइव तस्वीरें देख रहे हैं हर मतदान केंद्र और मतदान बूथ के अंदर की कि कहीं कोई मतदान रुका तो नहीं है, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है। यहाँ जो तमाम अधिकारी लगाए गए हैं उनसे जानेंगे किस तरीके का फीडबैक वो ले रहे हैं। जी
ये सब हम यहाँ पर ये देख रहे हैं कि जो व्यवस्था की गई है सही लगी है कि कैमरा सही लगे हैं, सब जो कंपार्टमेंट सही लगे हैं, सब सही तरीके से बैठे हैं कि नहीं, ये सब हम यहाँ से कंट्रोल कर रहे हैं, देख रहे हैं। जहाँ कोई कमी होती है, कैमरा बंद हो जाता है तो उसको चालू कराने की कोशिश करते हैं और कराते हैं उसको, यहाँ से टीम भेज कर कराते हैं।
जी, आ, क्या नाम है आपका? आप वो मास्टर कंट्रोल रूम देख रहे हैं तो किस तरीके की व्यवस्था?
My name is Nalin Kumar. I am here district representative for general election Lok Sabha Agra and Fatehpur Sikri Lok Sabha. तो मैं यहाँ पे uh, जो भी वेबकास्टिंग मॉनिटरिंग हो रही है उसका पूरा मैनेजमेंट देख रहा हूँ। हमारा यहाँ पे टोटल 1983 बूथ्स का मॉनिटरिंग हो रहा है। ये नाइन असेंबली का मॉनिटरिंग है, जिसमें फाइव जो असेंबली है वो लोग फतेहपुर सीकरी लोकसभा का है और फोर असेंबली Agra Agra लोकसभा का है। तो हमारे ऑपरेटर्स जो है पल पल की खबर ले रहे हैं कि कहीं पे ईवीएम दिख तो नहीं रहा है, कास्टिंग करते हुए वोट दिख तो नहीं रहा है। अगर वैसे कोई कंप्लेन आ रही है तो उस पर हम लोग ग्राउंड लेवल पे टीम को भेज के चेक करवा रहे हैं। हमारे कैमरे हर एक बूथ पे लाइव है, वो चल रहे हैं अच्छे तरीके से।
तो अब तक कुछ ऐसी कोई आपने गड़बड़ी पकड़ी है इन कैमरों के माध्यम से?
कैमरों के माध्यम से यही है कि जो कंपार्टमेंट लगा हुआ है वो उसको हमने सुनिश्चित किया, जहां वो गलत तरीके से लगा हुआ था उसको हमने सही तरीके से लगवाया।
तो आप व्यवस्था पूरी तरीके से देख सकते हैं कि Agra में पचास फीसदी मतदान बूथों की वेबकास्टिंग की जा रही है, जो उन्नीस सौ तिरासी जिनकी संख्या है, उस वेबकास्टिंग के माध्यम से जो CCTV फुटेज इन कंप्यूटर्स पर आ रहे हैं, जो ऑपरेटर बैठे हैं वो तत्काल मास्टर कंट्रोल रूम को देते हैं। फिर उसके बाद अगर कोई कहीं गड़बड़ी होती है, कहीं दिक्कत होती है तो उसको सुधारा जाता है। जो नोडल अधिकारी यहाँ एडीएम स्तर के हैं उनको उन तक ये सूचना पहुंचाई जा, जाती है और रिस्पॉन्स टाइम बेहद कम हो, कहीं गड़बड़ी हो तो उसको तत्काल ठीक किया जाए, चाहे वो ईवीएम की गड़बड़ी हो या मतदान में व्यवधान की गड़बड़ी हो। ये सब ये ऑपरेटर्स देख रहे हैं, इनके कंधों पर मतदान शांतिपूर्ण संपन्न कराने की जिम्मेदारी है। ललित कला संस्थान के कंट्रोल रूम से अपने साथी मनीष जैन और राहुल शांत के साथ विजय बघेल, SEA NEWS Agra.
Agra के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।